Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे लौकी के कुछ घरेलू फायदों के बारे में। तो शुरू करते हैं। लौकी हृदय शक्तिवर्धक होती है। हृदय के रोगियों के लिए लौकी का रस काफ़ी लाभकारी है। छिलके सहित लौकी के टुकड़े करके उस पर 11 पत्ते तुलसी के, 5 पत्ते पुदीने के और 5 काली मिर्च डालकर इसे पीसकर रस निकालकर एक कप रस में एक कप पानी मिलाकर खाना खाने के बाद नित्य पिएं। लौकी का रस मानसिक तनाव को दूर करता है। आधा कप लौकी का रस दो चम्मच शहद मिलाकर सोते समय पीने से मानसिक तनाव कम होता है। मूत्र संबंधी रोगों तथा गुर्दे के दर्द में लौकी का आधा कप रस निकालकर उसमें चुटकी भर सेंधा नमक और नींबू का रस मिलाकर सुबह शाम पीने से मूत्र खुल कर आता है और मूत्र नली की जलन दूर हो जाती है। लौकी के रस का प्रभाव ठंडा होता है, अतः जिन रोगों में जलन, अधिक प्यास लगती है, उनमें लौकी का रस पीना काफ़ी लाभदायक होता है। एक कप लौकी के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर पीने से शरीर का दाह, अम्लपित्त, पेट की जलन, आंखों की जलन, गले की जलन, पित्त विकार, रक्त विकार, फोड़े फुंसियाँ, नक्सीर आदि रोगों में काफ़ी लाभ होता है। ताज़ा लौकी पर जौ के आटे का लेप करें तथा कपड़ा लपेटकर बुबले में दबा दें। जब भुरता हो जाए तो टुकड़े करके इसे पीसकर लुगदी कपड़े में डालकर निचोड़कर रस निकालकर एक एक कप नित्य दो बार पिएं। एक महीने पीने से रोगी यक्ष्मा से ठीक हो जाएगा। कच्ची लौकी का रस यक्ष्मा की खांसी ठीक करता है तथा वजन बढ़ाता है। लौकी का रस आँखों की जलन और इसके दर्द को दूर करता है। लौकी को पीसकर लुगदी कपड़े कप में, में रखकर नेत्र बंद करके पोटली ऊपर रखकर 40 मिनट सो जाएं। इससे आंखों का दुखना और दर्द होना ठीक हो जाएगा। लौकी का रस गठिया की बीमारी को ठीक करता है। लौकी के 100 मिलीलीटर रस में 3 ग्राम सौंठ का चूर्ण मिलाकर पीने से गठिया की सूजन तथा दर्द से आराम मिलता है। लौकी के रस के अलावा लौकी का सूप भी काफ़ी फायदेकारक होता है। बार बार प्यास लगना, बेचैनी, रक्तस्राव, बवासीर, खांसी, दमा आदि रोगों में लौकी का सूप पीना काफ़ी लाभदायक है। मुहासों के काले दागों पर लौकी का गुदा रगड़ने से काले दाग मिट जाते हैं। मोटापा, हृदय रोग और पेट के रोगों में नित्य सुबह भूखे पेट एक गिलास लौकी के रस में 10-10 पत्ते तुलसी और पुदीना के पीसकर इसे मिलाकर पीने से काफ़ी लाभ होता है। दांतों के दर्द में लौकी का रस बहुत ही फायदेकारक है। लौकी या घिया 75 ग्राम, लहसुन 20 ग्राम दोनों को पीसकर एक किलो पानी में उबालें। आधा पानी रह जाने पर इसे छान कर इस पानी से कुल्ले करने से दांतों का दर्द ठीक होता है। Okay friends, thanks for watching this video.